आपके सामने एक नया डिफरेंस है जो कि हमारा ADR और GDR के ऊपर है। बच्चे किसके ऊपर है? ADR और GDR, ठीक है ना। जिसमें ADR की अगर हम फुल फॉर्म की बात करें तो American Depository Receipts, और GDR की अगर हम बात करें तो Global Depository Receipts, ठीक है ना। तो ये डिफरेंस है, काफी आसान और काफी अच्छा डिफरेंस है, काफी जगह पूछा जाता है। इलेवेंथ क्लास की बिजनेस की बुक में भी ये डिफरेंस दिया हुआ है, ठीक है ना, पैराग्राफ फॉर्म में दिया हुआ है, बट दिया हुआ है। और उसके बाद ये मैनेजमेंट के कोर्सेज हो गया, एमकॉम, एमबीए, इन सब में पूछा जाता है कि ADR क्या है और GDR क्या है। तो मैंने डिफरेंस की फॉर्म में बता दिया आपको, ताकि आपको पढ़ने में भी आसानी हो जाए और जल्दी याद हो जाए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं इस डिफरेंस को। सबसे पहले फुल फॉर्म, बच्चे क्या है फुल फॉर्म? तो ADR की फुल फॉर्म होती है American Depository Receipts, ठीक है ना। जबकि अगर हम GDR की अगर हम बात करें तो Global Depository Receipt, ठीक है ना, ये इसकी फुल फॉर्म हो गई। Then उसके बाद point number two, point number two में हमने बात करी है डेफिनेशन की। अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो ADR is a type of negotiable security instrument. देखो अगर आप नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट लिखना चाहो तो खाली ये लिख सकते हो कि इस तरह से कि it is a type of negotiable instrument, ऐसा लिख सकते हो। और अगर पूरा लिखना चाहो नेगोशिएबल सिक्योरिटी इंस्ट्रूमेंट तो ये भी लिख लो, ठीक है ना। तो it is a type of negotiable security instrument that is issued by, जो कि कौन इशू करता है? यूएस बैंक। कौन करेगा? यूएस बैंक इसको इशू करता है ऑन बिहाफ ऑफ, किसके बिहाफ पे? नॉन यूएस कंपनी, यानी जो यूएस की कंपनी नहीं है, ठीक है, which is trading on the, जो कि ट्रेड कर रहा है किस पे? यूएस स्टॉक एक्सचेंज में। तो उसने बोला अगर हम ADR की बात करें तो ये American Depository Receipt है, नंबर वन। नंबर टू, एक ऐसा नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है या फिर नेगोशिएबल सिक्योरिटी इंस्ट्रूमेंट है जो कि इशू किया जाता है यूएस बैंक की तरफ से। किसकी तरफ से? यूएस का बैंक करेगा इशू। किसके बिहाफ पे? नॉन यूएस कंपनी के बिहाफ पे, जो कि यूएस की कंपनी नहीं है उसके बिहाफ पे यूएस का बैंक इसको इशू करेगा, which is trading on the, जो कि ट्रेड कर रहा है on the US stock exchange, US के स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेड कर रहा है। जैसे यहाँ पे आपने बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज सुना है, निफ्टी सुना है, है ना, एनएससी, बीएसई एंड ऑल सुना है ना, तो वही सम-, समझ लो। उसके बाद GDR की अगर हम बात करें तो it is a negotiable security instrument, ये भी एक नेगोशिएबल सिक्योरिटी इंस्ट्रूमेंट होता है। इशूड बाय, कौन इशू करेगा इसको? इंटरनेशनल डिपॉजिटरी बैंक, इसको करेगा इंटरनेशनल डिपॉजिटरी बैंक, जबकि इसको कौन इशू कर रहा है? यूएस बैंक। क्लियर हो गया। रिप्रेजेंटिंग फॉरेन कंपनीज, जो कि रिप्रेजेंट कर रहा है बाहर की कंपनीज का, स्टॉक ट्रेडिंग, ठीक है ना। बाहर के क्या कर रहा है, कंपनीज का, फॉरेन कंपनीज स्टॉक ट्रेडिंग कैसे, ग्लोबली, ग्लोबली मतलब पूरे वर्ल्ड का लेके चलेगा। Point number third, listed in, कहां लिस्ट करवाना है। जैसे हम यहाँ पे अपने शेयर को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, एनएससी, इन सब में करते हैं ना, लिस्ट करते हैं, लिस्ट करवाना पड़ता है तभी आप ट्रेड कर सकते हो। तो वैसे ही इसको कहाँ लिस्ट करना पड़ता है ADR को, तो इसको करना होता है American Stock exchange में। कहाँ पे? American Stock exchange में इसको लिस्ट करवाना पड़ता है। क्लियर हो गया। जबकि यहाँ पे लिखा हुआ है नॉन यूएस स्टॉक एक्सचेंज, इसको कहाँ करना पड़ता है? नॉन यूएस स्टॉक एक्सचेंज में करना पड़ता है, जो कि यूएस का नहीं होना चाहिए, बाहर का, ठीक है। Such as London stock exchange में आप इसको लिस्ट करवा सकते हो, या Luxembourg Stock exchange में इसको क्या कर सकते हो, लिस्ट करवा सकते हो। देखो यहीं पे याद कर लो, आराम से समझो मैं बोल क्या रहा हूँ। देखो पहला मैंने बोला इसको अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट कहते हैं, इसको Global Depository Receipt कहते हैं। पहला point clear. Point number two, एक ऐसा नेगोशिएबल सिक्योरिटी इंस्ट्रूमेंट है, ये भी नेगोशिएबल सिक्योरिटी इंस्ट्रूमेंट है। इसको इशू करेगा यूएस बैंक, इसको इशू करेगा international international depository bank. Clear है। किसके बिहाफ पे? नॉन यूएस कंपनी के बिहाफ पे, जो कि ट्रेड कर रही है on the US stock exchange, US के स्टॉक एक्सचेंज में ही ट्रेड करेगी ये। ये लिखा हुआ है जो रिप्रेजेंट कर रहा है foreign companies stock trading globally. उसके बाद तीसरा लिस्ट, लिस्टेड इनकी बात करी तो मैंने कहा American Stock exchange में इसको लिस्ट किया करवाया जाता है, जबकि दूसरे वाले को जो करवाया जाता है वो करवाया जाता है नॉन यूएस स्टॉक एक्सचेंज में। कहां पे? नॉन यूएस स्टॉक एक्सचेंज, जैसे London stock exchange, Luxembourg stock exchange. Clear हो गया। तो मैंने पॉइंट नंबर तीन तक आपको समझा दिया अच्छे से। अब आते हैं पॉइंट नंबर चार, नेगोशिएशन की अगर हम बात करें, किसकी बात करें? नेगोशिएशन की अगर हम बात करें तो ये नेगोशिएबल होता है। कहां पे होगा नेगोशिएबल? अमेरिका में। ये सिर्फ नेगोशिएबल होता है कहां पे? अमेरिका में। जबकि अगर हम इसकी बात करें ये ऑल ओवर द वर्ल्ड, यानी पूरे वर्ल्ड में नेगोशिएबल होता है। बेटा कहां होता है? पूरे वर्ल्ड में क्या होता है? नेगोशिएबल होता है। लिक्विडिटी की बात करें, तरलता की बात करें, ठीक है ना, तो ADR, एडीआरस यानी एडीआरस मतलब American Depository Receipts, S extra लगाया, ठीक है ना, उसमें रिसिप्ट्स हो जाएगा। Tend to be more liquid, ये ज्यादा लिक्विड है, इसको इजीली कैश में कन्वर्ट कर सकते हो आप, है ना। तो more liquid due to size and accessibility of US market, तो ये ज्यादा लिक्विड माना गया है, ठीक है ना, साइज और एक्सेसिबिलिटी ऑफ यूएस मार्केट के कारण, ठीक है ना। जबकि लिक्विडिटी ऑफ जो GDR होती है वो कम होती है, ये लेस लिक्विड होते हैं, ठीक है ना। Depends on the specific foreign market, क्योंकि ये डिपेंड करते हैं किसी स्पेसिफिक फॉरेन मार्केट पे, ठीक है, वही जाकर के आप इसको क्या मतलब क्या कैश में कन्वर्ट कर सकते हो, इस टाइप से बोल सकता हूँ, ठीक है ना। तो ये लिक्विड थोड़ा कम होते हैं, ये वाले लिक्विड थोड़े ज्यादा होते हैं। उसके बाद करेंसी यूज्ड की अगर हम बात करें तो यूएस डॉलर are used for the trade. इसमें यूएस डॉलर का यूज किया जाता है ट्रेड करने के लिए, जबकि इसमें जो है अलॉन्ग विद यूएस डॉलर, यानी यूएस डॉलर के साथ साथ यूरोज एंड ऑल भी क्या आएगी यहाँ पे ट्रेड में आ जाती है। तो यूरो आ जाएगा, यूएस डॉलर, ये सब यहाँ पे ट्रेड में आएगा। तो इसमें एक से ज्यादा करेंसी में ट्रेड हो रहा है, ठीक है ना। आगे पर्पस की बात करें, क्यों ADR को हम इशू करते हैं, तो उसने बोला टू एक्वायर रिसोर्सेज, रिसोर्सेज को एक्वायर करना, ठीक है, इन द यूएस मार्केट। तो यूएस मार्केट के अंदर रिसोर्सेज को लेना, ठीक है ना, तो वो कहाँ आ रहा है, वो आता है ADR के अंदर। तो ADR का पर्पस ही ये है to acquire resources in US market, US market में रिसोर्सेज को एक्वायर करना, ठीक है ना। जबकि टू एक्वायर रिसोर्सेज, यहाँ पे भी रिसोर्सेज एक्वायर होंगे, बट कहाँ से, from all the international market, यानी सभी इंटरनेशनल मार्केट से आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे रिसोर्सेज को एक्वायर कर सकते हो। तो to acquire resources from all the international markets, clear हो गया, ठीक है। देन उसके बाद टाइप ऑफ मार्केट की बात करें तो ये रिटेल टाइप की मानी जाती है बेटा। क्या मानी जाती है? रिटेल। जैसे आपके आसपास भी रिटेल जो दुकानें होती है वो रिटेल शॉप होती है, और जो बल्क में काम करता है उसे होलसेल कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो काम चल रहा है बेटा वो रिटेल इन्वेस्टर मार्केट है बेटा। कौन सी मार्केट है? It is a type of retail investor market. तो रिटेल इन्वेस्टर मार्केट माना जाता है, रिटेल इन्वेस्टर मार्केट। जबकि ये इंस्टीट्यूशनल मार्केट माना जाता है बेटा। क्या माना जाता है? इंस्टीट्यूशनल मार्केट माना जाता है। तो कितने डिफरेंस पढ़े हमने? दो, तीन, पांच और तीन, आठ, आठ पॉइंट पढ़े। होप सो आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा। ऐसे मैंने काफी सारे डिफरेंस आपके लिए बना रखे हैं, ठीक है ना, जिससे देख करके आप अपनी तैयारी कर सकते हो, ठीक है। तो मिलते हैं फिर एक नए डिफरेंस में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।